हमारे पास समय नहीं है, हमें सिर्फ दिमाग में ही रखना है कि मुझे अपना घुटना ठीक रखना है, तो उसके लिए मैं आपको चार वयाम बताऊंगी, चार एक्सरसाइजे बड़ी सिंपल, इतनी सिंपल कि कोई बच्चा भी कर लेगा, वो अपनी, जब वो स्कूल में भ किये, एक, दो, एक से लेके दस तक गिंती करिए, और फिर बड़े प्यार से इसको नीचरेए, जो सबसे जरूरी बात है कि हमें बड़े प्यार से ये करना है, क्योंकि अगर हम ऐसे ऐसे करेंगे, तो इससे तो रगड़े जाएगी, अगर रगड़ेंगे तो फिर हमारी ध बढ़ जाएगी और सोजिश भी बढ़ जाएगी, ऐसे ही हम दूसरे पैर के साथ, दूसरे गुटने के साथ करेंगे, इससे क्या है कि जो हमारी ये वाली मासपेशी है, वो स्ट्रॉंग होईगी, जितनी भी मासपेशी हैं, वो जॉइंट को इस तरीके से खीच के रखती ह और यहां पर जगा बनाके रखती हैं, जब ये मासपेशी हैं कमजोर हो जाती हैं और धिली पर जाती हैं, दोना चीज़ें आपस में इस तरीके से रगड़ खाती हैं, जब ये रगड़ खाएंगी, जो जॉइंट स्पेस है, ये कम हो जाती है, एक दुसरे पर रगड़ ख आगे पीछे हैं, वो हेल्दी रहेंगे आपके, बस आपको ये भी दस बार करना है, यू यू करके, और मुवमेंट है आगे पीछे की, खीच के रखना है, ऐसी दूसरे गुटने के साथ, फिर आएगी तीसरी एक्सराइस, एक फिस्ट मुठी बनाएंगे, हमेरे को कोई वो ठीक होएंगे और स्ट्रॉंग हो जाएंगे, इसके बाद नेक्स्ट एक्सराइस रहेगी, इस साइड पे हाथ रखेंगे हम, इसको ऐसे दबाएंगे, और हाथ को अंदर की तरफ, घुटने को बाहर की तरफ, इसको ऐसे दबाएंगे, ये एक्सराइस, दस की काउंटि के लिए दिन में दो बार करेंगे और हर अपने दस बार करनी है यह जो 4 x 10 x 10 है 2 x 4 x 10 x 10 है और x2 है यह जो फॉर्मूला है आपका यह आपके घुटने को सौ साल तक दर्द नहीं होने देगा अगर आपको यह information अच्छी लगी हो इसको आप शेयर करिए ताकि यह जो information है किसी और को पास करेंगे तो उनको आप घुटनों के दर्द से और घुटना बदलवाने से बचा सकते हैं